जय हिंद दोस्तों। तो ये आखिरी चार पाँच दिन मार्केट ऐसे जिगजाग जिगजाग चलेगा, उसके बाद दो डेट ऐसी आ रही कि वहां पर मार्केट हिल जाएगा, मतलब जो मूवमेंट आएगा वो 1000 से 1500 डॉलर के आसपास आएगा। उसमें जो सबसे पहली न्यूज है यूएसए सीपीआई डाटा, मतलब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, उसका मैं आपको डेट बताऊं, नोट कर लेना, ध्यान से देख लेना, 13 दिसंबर 2022 और शाम के साढ़े आठ ए एम यूटीसी का टाइम होगा। आप यहाँ पर ये डेट को देख सकते हो, 13 दिसंबर 2022 शाम के साढ़े आठ ए एम यूटीसी का टाइम। बाकी चैनल के साथ बने रहना, मैं एग्जैक्ट इंडियन टाइम भी बताऊंगा। उसके बाद जो न्यूज आनी है, एक तो 13 तारीख को मार्केट हिलेगा, उसके बाद जो न्यूज आएगी एफओएमसी का मीटिंग होगा यूएसए के अंदर और वहां पर इंटरेस्ट रेट जो हाइक करते वो वाली न्यूज हमारे पास आएगी। अगर पॉजिटिव आई तो भी एक हज़ार पंद्रह सौ डॉलर का उछाल आएगा, अगर नेगेटिव आई तो भी 1000 से 1500 डॉलर की हमें गिरावट देखने को मिलेगी। तो फिलहाल देखो मैं डेट आपको बताऊं, 14 याद रखना, 13 और 14 दो डेट इंपॉर्टेंट है। 13 तारीख CPI data consumer price index हमारे सामने होगा, मतलब कि जो इन्फ्लेशन डाटा आता है वो। उसके बाद जो इंटरेस्ट रेट जो हाइक करते हैं वो वाला जो दिसंबर महीने के अंदर 14 तारीख, वो भी टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा। चैनल के साथ बने रहना और Telegram के साथ बने रहना। बाकी ओवरऑल देखेंगे मार्केट अच्छा खासा मूवमेंट वहां पर दिखाएगा और प्रॉफिट भी होगा फ्यूचर्स ट्रेडिंग के अंदर। और अगर पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो स्पॉट वाले के लिए भी काफ़ी फ़ायदा की जो घड़ी है वो स्टार्ट हो जाएगी। अब यहाँ पर थोड़ी नज़र डालते हैं मार्केट के अंदर कि अभी मार्केट कहाँ जिगजाग जिगजाग कर रहा है। तो बिटकॉइन का प्राइस फिलहाल चल रहा है 16,956 डॉलर, मतलब 4 घंटे का टाइम फ्रेम हमने लिया है। काफ़ी टाइम से जिगजाग जिगजाग हो रहा है, मतलब ओनली जो मूवमेंट आता है 200, 250 और 300 डॉलर का मूवमेंट पूरे दिन के अंदर। इसमें ट्रेडिंग करने में भी मज़ा नहीं आता है, फ्यूचर्स ट्रेडिंग में 300-400 डॉलर से कुछ मिलता नहीं है। मूवमेंट हमें चाहिए मार्केट के अंदर 1000 से लेके 1500 डॉलर के जब मूवमेंट आएंगे तब काफ़ी अच्छा हमें प्रॉफिट भी होगा और काफ़ी अच्छा हमें मज़ा भी आएगा, क्योंकि प्रॉफिट अच्छा होगा तो मज़ा तो आना ही है। अब यहाँ पर ये मूवमेंट आएंगे, जैसे मैंने डेट बताया, सभी लोग उसी का वेट कर रहे हैं, फिर यूएस का स्टॉक मार्केट हो या फिर हमारा Crypto मार्केट हो, वो ये देख रहे हैं कि कितना इन्फ्लेशन डाटा आता है, फिर फेड क्या, अ, जो इंटरेस्ट रेट है वो हाइक करता है या नहीं करता है, कितना करता है, सब कुछ ध्यान में लेने के बाद मार्केट के अंदर मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा। क्योंकि अभी मंदी के अंदर है और मेरे को लगता है कि मंदी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि अब बड़े-बड़े प्लेयर ये कह रहे हैं कि मंदी एक्चुअल में है नहीं, अब जो आगे जो है उतना बड़ा मंदी नहीं है, जो हमने देखा ऑलरेडी उतना बड़ा मंदी आगे नहीं है, तो मार्केट तो पॉजिटिव जाएगा। न्यूज आने के बाद एक अच्छा मूवमेंट, फिर वहाँ साइड बेस होगा और फिर हमें अल्ट कॉइन के अंदर भी अच्छा खासा उछाल देखने को मिलेगा। बट अगर नेगेटिव बात बनती है देखो मुझे लगता तो नहीं है, बट अगर नेगेटिव बात बनती है तो ये मार्केट यहाँ तक गिर सकती है 15,700 डॉलर के आसपास। देखो मैं बुलिश हूँ, एक परसेंट ही ऐसा है कि यहाँ तक मार्केट आए, बाकी मैं बुलिश हूँ। जैसे अच्छा न्यूज़ आया मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से ट्रेडिंग करना है, कैसे मार्केट में रिएक्शन आए तो हमें क्या करना है, मैं एग्जैक्ट बताऊंगा। तो हमारा जो टारगेट रहेगा सोलह नौ सौ है, मतलब सत्रह हज़ार डॉलर के आसपास है। अगर मार्केट यहाँ पर ही रहती है तेरह तारीख तक, तो न्यूज़ आने के बाद अगर पॉजिटिव न्यूज़ आई तो अठारह से लेके अठारह पाँच सौ डॉलर तक मार्केट जाने की पूरी पूरी मुझे उम्मीदें है, अगर पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो। तो देखते हैं क्या न्यूज़ निकल के आती है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल वाले आइकन को पर क्लिक भी कर लेना। देखो आप करते नहीं हो, कर दो। सौ परसेंट लोग में से एक परसेंट लोग भी अभी सब्सक्राइब नहीं कर रहे। देखो भाई आपके लिए है और हमें भी अच्छा खासा कॉन्फिडेंस मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। साथ ही साथ Telegram को ज्वाइन कर लेना, काफ़ी लोग छोड़ चुके। देखो भाई छोड़ो मत, बुल रैली आएगी तो मार्केट को हिला के रख देगी, तो वहाँ पर हम काम आएंगे, आपको सेल आउट भी करवाएंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।